Hi guys, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज हम बात करने वाले हैं Adani Ports के बारे में। Adani Ports में हमें क्या करना चाहिए, तो इसमें हम बिजनेस समझेंगे, फाइनेंशियल समझेंगे और उसके बाद में टेक्निकल समझेंगे। सारी चीजों को समझने के बाद में हम एक बेटर पोजीशन में होते हैं कि क्या ये बिजनेस ग्रो करने वाला है, क्या ये कंपनी इस कम, इस बिजनेस की मार्केट लीडिंग कंपनी है, और टेक्निकल्स क्या कहते हैं, क्या ये आ, इस बिजनेस की इस कंपनी को खरीदने का सही टाइम है क्या। तो सारी चीजों को समझने से पहले यहाँ वन इंपॉर्टेंट पॉइंट कि मेरी किसी भी तरह की यहाँ पर रिकमेंडेशन नहीं है बाय सेल करने की। जो भी करना है आपने करना है, अपनी समझ के हिसाब से करना है। मेरा पर्पस यहाँ पर चीजों को बताना है, जो मेन पॉइंट्स हैं उनको आपके सामने तक लेकर आना है एनालिसिस के रूप में, डिसीजन आपका है। दूसरा, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि एवरी डे एट सेवन ओ क्लॉक का एक नई वीडियो लेकर आते हैं जिससे हम सब अपने ट्रेडिंग एंड इन्वेस्टिंग स्किल्स को शार्प कर सकें। तो आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले एक बार बिजनेस की बात करते हैं। बिजनेस में अगर हम यहाँ पर बात करें, जो इनका मेन बिजनेस है आ, वो मेन बिजनेस है इनका पोर्ट्स का। ये इंडिया में ऑलमोस्ट थर्टीन पोर्ट्स को ऑन करते हैं, थर्टीन पोर्ट्स हैं इनके पास और उनकी यहाँ पर लोकेशन दी हुई है। तो गुजरात से लेकर महाराष्ट्र, गोवा और उसके बाद में यहाँ पर केरला और तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा, तो सारी ही लोकेशंस पर हैं। यानी कि वेस्ट से लेकर ईस्ट तक, साउथ तक, सारे जितना भी जो भी अपना कोस्टल एरिया है वहां पर सभी जगह इनके पास पोर्ट्स हैं। थर्टीन टोटल पोर्ट्स हैं, उन सब की डिटेल यहां पर फर्दर भी दी गई है। मुंद्रा पोर्ट इनका सबसे बड़ा पोर्ट है, then Gujarat में दूसरा भी है टूना टर्मिनल्स, then दहेज गुजरात में है, उसके बाद में गुजरात में एक और है गोवा, केरला, तमिलनाडु, तमिलनाडु में एक और है आंध्र प्रदेश, then Orissa and ये यहाँ पर Dighi port and Krishnapatnam port. तो बहुत इनके पास थर्टीन पोर्ट्स हैं, स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड हैं कि मटेरियल किसी भी साइड से इंडिया से बाहर जाए या बाहर से वापस इंडिया में आए, वापस आए या इंपोर्ट के रूप में आए, उन सब की हैंडलिंग के लिए इनके पास स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड पोर्ट्स हैं। और जैसे जैसे इंडिया में आ, इंडिया की जीडीपी बढ़ेगी उसी हिसाब से एक्सपोर्ट बढ़ेगा, उसी हिसाब से इंपोर्ट बढ़ेगा। तो यहां पर ये बिजनेस ग्रो होने वाला बिजनेस है इंडियन इकोनॉमी के साथ में। अब इंडिया की इकोनॉमी यहां पर लगातार ग्रो करती रहेगी। Uh, it could be seven percent GDP growth, it could be uh, eight percent, nine percent, and time will come when India will be growing at twelve thirteen percent also. अब उसमें टू इयर्स लगेंगे, थ्री इयर्स लगेंगे, फोर इयर्स लगेंगे। We are on the uh, same, uh, we are in the same situation as China was almost twenty years back, twenty five years back, uh, कि उसने सारे अपने डिसीजंस इस uh, बात को ख्याल में रख के लिए थे कि uh, चाइना यहाँ से ग्रो कर पाए। तो इंडिया में भी मैन्युफैक्चरिंग हब बन रहे हैं, यहाँ से एक्सपोर्ट भी ज्यादा होगा और जब एक्सपोर्ट ज्यादा होगा उसके बदले जो हमें फॉरेन रिजर्व मिलेगा उसको यूज करके हम ज्यादा इंपोर्ट भी कर पाएंगे, क्योंकि इंपोर्ट की लिमिटेशंस होती है एक्सपोर्ट करने के बेस पर। जितना ज्यादा एक्सपोर्ट कर पाएंगे उतना ज्यादा फॉरेन रिजर्व होगा और उतना ज्यादा हम इंपोर्ट कर पाएंगे, उतनी ज्यादा एक्टिविटीज बढ़ेगी। एंड यहां पर Adani port is One of the major player, one of the major के सबसे बड़ा प्लेयर हम कह सकते हैं, क्योंकि थर्टीन पोर्ट्स हैं और उसके बाद में टोटल जितना भी ओवरऑल इंडिया, ओवरऑल इंडिया जितनी भी कैपेसिटी है 24% हैंडलिंग यहां पर Adani Ports के पोर्ट पर होती है। जितना भी टोटल इंडिया का इंपोर्ट और एक्सपोर्ट होता है, जो कार्गो हैंडलिंग होती है 24% यानी कि वन फोर्थ Adani Ports करती है। So this is a big business. यहां पर एंट्री पॉइंट्स जो हैं, जो एंट्री बैरियर्स हैं, वो काफी हद तक हम कह सकते हैं, क्योंकि ये कोई ऐसा बिजनेस नहीं है, टेक्नोलॉजी बेस्ड बिजनेस नहीं है, किसी ने नई टेक्नोलॉजी निकाली और अचानक से कंपनी को स्टार्ट कर दिया और बहुत बड़ी बन गई। यहाँ कैपेक्स बहुत बड़ी मात्रा में चाहिए, मीन्स बहुत बड़ी यहाँ पर एक ह्यूज क्वांटिटी में यहाँ पर कैपिटल एक्सपेंडिचर हमें करना होता है, अच्छी खासी कैपिटल चाहिए। एक पोर्ट बनाना है कोई आसान बात नहीं है, एनवायरमेंट क्लियरेंस भी चाहिए, यहाँ पर एक अच्छे खासे कनेक्शन भी चाहिए हमें गवर्नमेंट के साथ में, क्योंकि अगर हमारे पास पहले से इस बात का कोई एक्सपीरियंस नहीं है तो न्यू पोर्ट्स किसी को भी ऐसे ही नहीं दिया जा सकता, क्योंकि वो एक अपॉर्चुनिटी लूज करने वाली बात होती है। लेकिन जो ऑलरेडी थर्टीन पोर्ट्स इंडिया में ड्राइव कर रहे हैं, ऑपरेट कर रहे हैं, उनको एक नया पोर्ट मिल पाना बड़ा आसान बात होती है और उनकी कैपेसिटी को एक्सपेंड करना उतना ही आसान होता है। अब इसके जो मेन बिजनेसेस हैं उसमें मेन बिजनेस में port business is the main, उसके बाद इनके पास इंडस्ट्रियल लैंड है और इंडस्ट्रियल लैंड में largest port based manufacturing hub है मुंद्रा में, यानी कि पोर्ट के पास ही चीजों को बनाया जाए और वहीं से एक्सपोर्ट कर दिया जाए तो जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो कम हो जाती है। यानी कि जिन प्रोडक्ट्स को सिर्फ और सिर्फ एक्सपोर्ट करने के लिए मैन्युफैक्चर किया जा रहा है उसको बाहर आ, इंडिया के किसी मिडिल में जाकर मैन्युफैक्चर करने से अच्छा है पोर्ट के पास मैन्युफैक्चर करके वहीं से एक्सपोर्ट किया जाए। उसके बाद लॉजिस्टिक्स हैं, इंडिया में प्राइवेट रेल नेटवर्क इनका सबसे बड़ा नेटवर्क है और ड्रेजिंग में भी है। लेकिन ओवरऑल जब तक हम इसके रेवेन्यू ब्रेक, ब्रेकअप को देखें तो रेवेन्यू ब्रेकअप में जो मेन पोर्ट एंड टर्मिनल्स हैं 92.1% इनकी टोटल रेवेन्यू का इसी से आता है, लॉजिस्टिक्स से 7.6 आता है, एसईजेड से ना के बराबर है 0.3% ऑफ रेवेन्यू, तो मेन बिजनेस पोर्ट का ही है। अब इसमें एक और अच्छी बात क्या है, जो इनके आ, सीईओ हैं वो आ, करण अदानी हैं, जो आ, अदानी आ, गौतम अदानी जी के बेटे हैं। Now he is a young man, 35 years old. यहाँ पर आ, हम देख सकते हैं। तो इसके इससे एक बात का पता चलता है कि जो आ, आगे चल के आगे चलते हुए इसमें जो लीडरशिप चाहिए वो ऑलरेडी बहुत लंबे ईयर्स तक हम देख सकते हैं ऑफ ए सिंगल पर्सन, उससे यहाँ पर ग्रोथ काफी अच्छी नजर आती है। एक और बात, अदानी ग्रुप की जितनी भी कंपनीज हैं उन सब में सबसे ज्यादा नेट प्रॉफिट कमाने वाली कंपनी Adani Port ही है और इसका एक साल का net profit almost five thousand crore है। Last year it was four thousand nine hundred ninety four crore, now this is four thousand seven hundred twenty eight crore. थोड़ा सा लास्ट ईयर से कम हुआ है, उसका रीजन यहां पर अदर इनकम का डिफरेंस है। अदरवाइज अगर हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें then operating profit of last year is the highest ever eight thousand eight hundred seventy nine crore and the revenue is also highest ever. अगर हम रेवेन्यू लगातार देखें तो 2000 करोड़ से इंक्रीज होते होते this is fifteen thousand nine hundred crore, now sixteen थाउजेंड के आसपास हो गई है, यानी कि एट टाइम्स ग्रो किया है। और नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट यहाँ पर फाइव टाइम्स यहाँ पर ग्रो किया है, 900 करोड़ से लेकर 5000 करोड़ तक पहुंचे हैं। और उसके बाद अगर बैलेंस शीट की हम बात करते हैं, बैलेंस शीट में अच्छी बात क्या है, जो रिजर्व 3786 करोड़ का था 2011 में, that has grown up to 37,000 crore, यानी कि 10 टाइम्स अपना पैसा हो गया है। तो यहां पर जब भी हम कंपनी की ग्रोथ देखें, वहां पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट देखने के लिए क्या होता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है कि जो अपना पैसा है वो कितना ग्रो हुआ है। तो यहां पर 10 टाइम्स हुआ है 10 इयर्स में। 10 इयर्स में 10 टाइम्स मींस 25% की सीएजीआर से इन्होंने कंपनी के अपने पैसे को ग्रो किया है, जो बहुत ही अच्छी और मीन्स एक सिग्निफिकेंट ग्रोथ है। उसके बाद में हम कॉर्पोरेट एक्शंस में आते हैं। एक चीज हम यहां पर देखते हैं कि इन्होंने प्रेफरेंशियल बेसिस पर ऑलमोस्ट वन करोड़ शेयर्स को इश्यू किया था 798 रुपीस के प्रीमियम पर, और इनका जो फेस वैल्यू है दैट इज टू रुपीज, यानी कि एट हंड्रेड रुपीज पर इन्होंने यहां पर इश्यू किया था almost one year back. Almost one year back अगर हम यहां पर इसकी डेट देखें तो डेट भी लिखी हुई है कॉर्पोरेट एक्शंस में, this is April 19 2021, अब से ठीक एक साल पहले। और अभी इसका शेयर प्राइस कितना चल रहा है, the share price currently is 740, यानी कि जिन लोगों ने एक करोड़ से ऑलमोस्ट 800 करोड़ रुपीज इसमें इन्वेस्ट किए थे one year back, they are still in loss, तो उनको कोई प्रॉफिट नहीं हुआ है। तो कोई भी अगर इतनी बड़ी अमाउंट इन्वेस्ट करता है प्रेफरेंशियल बेसिस पर, आ, उसको भी एक रिटर्न चाहिए होती है। तो जो पिछले एक साल में रिटर्न नहीं आई, इवन थोड़ा सा माइनस है, तो वो इसकी भरपाई भी करेंगे और अगले साल के रिटर्न भी लेकर आएंगे। तो ये सारे यहां से एक अच्छी खासी ग्रोथ यहां पर नजर आती है। उससे पहले हम यहां पर स्टॉक पी की बात करें तो अदानी ग्रुप के बाकी सारे स्टॉक्स बहुत ज्यादा हाई पी पर है, लेकिन Adani Port बिल्कुल हाई पी पर नहीं है। This is a very moderate PE price earning ratio that is thirty, and return on capital employed, because this is a capital intensive industry, तो यहां पर 11% है, which is very good. Promoter holding is 65.5%, यहां प्लेजिंग परसेंटेज आपको नजर आती है, this is 13.4% of of not of the total company but 13.4% of the promoters holding, यानी कि 65% का 13%, तो ये 9% के आसपास आपका निकल कर आएगा। 9% टोटल कंपनी का uh, यहां पर प्लेजिंग परसेंटेज होना एक ग्रोइंग ग्रुप का जिनको सभी तरह की सपोर्ट्स हैं, तो यहां सभी तरह की सपोर्ट्स आप समझ सकते हो, तो वो एक बहुत बड़ी प्लेजिंग परसेंटेज नहीं है। यहां अगर डेट इक्विटी रेशियो की बात करें, इतनी कैपिटल इंटेंसिव बिजनेस होने के बाद भी इनके ऊपर जो डेट इक्विटी रेशियो है दिस इज 1.24, बहुत ज्यादा एक्सेस में नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर हम फिक्स्ड एसेट्स में जाएं तो यहां जाकर पता चलता है इनके पास किस साइज के फिक्स्ड एसेट्स हैं। 56,000 करोड़ के फिक्स्ड एसेट्स हैं and CWIP is also there, that is 4,000 crore rupees, total 60,000 crore से ज्यादा का फिक्स्ड एसेट्स है। एंड uh, इनका अब से 10 इयर्स पहले फिक्स्ड एसेट्स कितना था, 6,000 करोड़ का था, तो 10 टाइम्स यहां पर इनका फिक्स्ड एसेट्स हो गया है। सेम ही रेशियो में इनका अपना पैसा ग्रो किया है, जो 3,700 करोड़ था वो 37,000 करोड़ हो गया। तो यहां पर ये एक कंसिस्टेंट ग्रोइंग बिजनेस है। एक दो बातें और मैं आपको बताऊंगा, जैसे इंडिया का जो एक्सपोर्ट अभी लास्ट फाइनेंशियल ईयर का आया है that is the highest ever 669 billion dollar का यहाँ पर हाईएस्ट एवर एक्सपोर्ट किया है। जितना ज्यादा एक्सपोर्ट कर पाएंगे, जैसे मैंने बताया, उतना ज्यादा इंपोर्ट कर पाएंगे, उतना ज्यादा कार्गो हैंडलिंग होगी, उतना ज्यादा यहाँ पर Adani Port का बिजनेस बढ़ेगा। और जो कदम यहाँ पर गवर्नमेंट उठा रही है वो क्या है, जैसे इंडिया का यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट यहाँ पर फाइनल स्टेज में है। ये इलेवेंथ मई 2022 की ही न्यूज है, जो अब से वन मंथ पहले की है। This is in final stage. तो जैसे ही ये हो जाएगा, इंपोर्ट एक्सपोर्ट और ज्यादा स्पीड से ग्रो करेगा। सेम अभी इंडिया ने एक एग्रीमेंट किया है ऑस्ट्रेलिया के साथ, सेम फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का, इसकी भी न्यूज अभी वन मंथ टू मंथ्स पहले यहां पर छपी थी। तो इन सब के होने से एक्टिविटीज इंडिया की बढ़ जाती हैं। और आपको अगर याद होगा, जो यूनाइटेड किंगडम के प्राइम मिनिस्टर हैं आ, वो आकर गौतम अदानी से मिले भी थे। तो ये सारी चीजें इस कंपनी के फेवर में है, ग्रोइंग बिजनेस है, उस कम, उस बिजनेस की मार्केट लीडिंग कंपनी है और आ, ये एक यहाँ पर फ्रेश फ्रेश प्लेयर्स के लिए एंट्री बैरियर भी है, क्योंकि एनवायरनमेंट क्लियरेंस भी चाहिए, यहाँ पर लैंड एलोकेशन भी चाहिए और ये यहाँ पर बहुत सारी कैपिटल भी चाहिए, एक्सपीरियंस भी चाहिए, इनके पास सब कुछ है। उसके साथ में अगर हम यहाँ पर टेक्निकल्स की बात करने लगे, टेक्निकल्स को लेकर एक बड़ी छोटी सी बात आप यहाँ पर समझना कि करेक्शन दो तरह की होती हैं कभी भी शेयर प्राइस में, आ, वो स्टॉक में एक शेयर प्राइस की करेक्शन यानी कि प्राइस का नीचे आना, दूसरा टाइम करेक्शन यानी कि स्टॉक प्राइस का सेम लेवल पर रुके रहना, थोड़ा सा टाइम स्पेंड करना और उसके बाद में फिर से चलना शुरू करना। तो यहां पर प्राइस करेक्शन नहीं देखने को मिली है। लास्ट वन ईयर में the stock is trading at the same level. तो यहां पर अगर हम देखें फोर्थ मार्च 2021 से लेकर अभी तक it is trading on the same level और 456 डेज यहां पर निकल गए हैं, ऑलमोस्ट 14-15 मंथ्स यहां से पास हो चुके हैं और ये सेम प्राइस पर है। अब यहां पर एक जो चार्ट पैटर्न बनता है, अगेन आप कहोगे कि विवेक भाई इससे अलग चार्ट पैटर्न भी बताया करो, तो आ, हमें पैसे कमाने से मतलब है। चार्ट पैटर्न अगर सेम भी लगातार काम करता है उससे बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। यहां पर ये वापस से reverse head and shoulder pattern ही बनता है। It was अगर आप यहाँ ध्यान से देखोगे, मैं इसको एक बार हटाता हूं और इसको पेन में यहाँ पर लेता हूं ब्रश, तो यहाँ पर ये लेफ्ट शोल्डर है, ये पूरा का पूरा इसका हेड है। This head is a kind of tub tub pattern इसको हम कह सकते हैं। और उसके बाद में राइट में वापस से नीचे आया, ऊपर जाना शुरू होगा, वापस से ऊपर जाएगा और जो इसकी डेप्थ है उस डेप्थ को अगर आप लेकर चलोगे तो सेम ही डेप्थ को आपने यहाँ ब्रेक इवन पॉइंट जो इसका बेसिकली बैरियर है, नेक लाइन जिसको हम कहते हैं, इसी के ऊपर अगर आप इसको लगाओगे तो हमारा इसका टेक्निकल टारगेट निकल कर आता है। So what is the technical target? Technical target is almost 1130 and current price is 739। तो अगर हम इस प्राइस को लेने लगे और करंट प्राइस पर अगर इसको बाय करते हैं, टेक्निकल टारगेट तक इसको होल्ड करके रखते हैं, then this there is a gain of 52%। ये टेक्निकल टारगेट है। अब वन ईयर यहां पर पूरा पूरा स्पेंड हो चुका है, 15 मंथ्स स्पेंड हो चुके हैं। अब एक और बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये, ये जो इससे पहले इसने रेसिस्टेंस यहां पर ब्रेक कर दिया था, ऊपर जाना शुरू हो गया था, यहां पर मोमेंटम भी था, यहां पर अच्छे रिजल्ट्स भी हैं, यहां ग्रोथ भी है, सब कुछ नजर आता है। ऑल टाइम हाई पर अकाउंट ये शेयर गया भी था, लेकिन इस टाइम पर इंपैक्ट क्या आया, अगर आप निफ्टी में देखोगे, निफ्टी में यहां पर गिरावट नजर आने लगी। फिर से यहां पर एक ये लेवल से वापस से गिरावट आई और इसके साथ ही सेम डेट से लेकर यहां पर 29 अप्रैल की हम बात कर रहे हैं, सेम डेट से लेकर यहां पर Adani Port ने भी गिरना शुरू किया, वापस से उठना शुरू इसने कर दिया है। तो अगर आप यहां पर डेट देखोगे, this is twenty seventh April, twenty eighth April and twenty ninth April को मार्केट के साथ इसने गिरना शुरू किया, वापस से सेम लेवल पर आकर बेस बनाया और फिर से इसने उठना शुरू कर दिया है। अब इस तरह के targets की जब भी मैं बात करता हूं तो सबसे पहले यहां पर मेरे किसी भी तरह का सजेशन नहीं है, आपने चीजों को समझकर अपने हिसाब से डिसीजन लेना है। दूसरा, जब 53% के यहां पर गेन्स की बात होती है तो ऐसा कभी नहीं होता कि यहां से शेयर प्राइस फर्दर नीचे ना जा सके। स्टॉक मार्केट में volatility is the integral part of overall movement, we need to consider that as well, that after buying it's not necessary immediately it will start going up, it can uh, first go down then uh, it can move up. तो यहां पर थोड़ा सा टाइम बहुत बार लग सकता है कि स्टॉक प्राइस ऊपर जाने से पहले पहले नीचे जाए, उसके बाद में ऊपर आए। तो इन सब चीजों को ध्यान रखना है। जब हम 53% गेन की बात करते हैं, कितना टाइम लगना चाहिए, मेरे हिसाब से reverse head and shoulder pattern में या कप विद हैंडल पैटर्न में एक साल से ज्यादा का टाइम नहीं लगता। अब अगर इसमें एक साल से ज्यादा का थोड़ा सा टाइम लगता भी है, मैं कहता हूं कि वन एंड हाफ ईयर का भी टाइम लगता है, तो भी आप एक बात समझ के चलो 53% गेन है। यहां पर 53 गेन परसेंट का गेन का मतलब है ऑलमोस्ट 10 इयर्स का फिक्स्ड डिपॉजिट का इंटरेस्ट मिलना। तो वहां अगर 10 इयर्स लगते हैं और यहां पर वन एंड हाफ ईयर या 1 ईयर और 6 मंथ्स में अगर ये चीजें होती हैं तो उसका डिफरेंस है क्यों, ये इतना यहां पर इनकम होती क्यों है? यहां इनकम इसलिए होती है क्योंकि स्टॉक मार्केट में वॉलेटिलिटी होती है और फिक्स्ड डिपॉजिट में वॉलेटिलिटी नहीं होती। और सिर्फ और सिर्फ इस वॉलेटिलिटी की वजह से अगर हमें 10 इयर्स का प्रॉफिट अगर विद इन 2 इयर्स मिल जाता है, 1 ईयर मिल जाता है, तो उससे अच्छा कुछ है नहीं। और रॉक सॉलिड कंपनी है, यहां पर सबसे बड़ी कंपनी है पोर्ट बिजनेस में, 24% ऑफ टोटल हैंडलिंग ये अकेली कंपनी करती है टोटल इंपोर्ट एक्सपोर्ट का। तो मैं यहां पर बायर हूं, मैंने इस चीज को Twitter पर भी डाला था, आप Twitter पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। Twitter पर फॉलो करने के लिए मैं आपको हैंडल बता देता हूं, the Vivek Singhal is my handle. अगर मैं यहां पर इसको ओपन ओपन कर लेता हूं, ओपन करके आप यहां पर देख सकते हो, I am in profile, profile में आप देख सकते हो the at the rate the Vivek Singhal, this is my handle, आप यहां फॉलो कर सकते हो। मैं बहुत बार जब कभी वीडियो नहीं बना पाता उस टाइम पर मैं Twitter पर हमेशा एक्टिव रहता हूं, जिससे आप सबको पता चल सके that I am there, I am I have not gone anywhere else. मैं वापस आऊंगा। आ, मैंने लास्ट टाइम भी जब लास्ट 2 मंथ से वीडियोस नहीं आई, लगातार यहां पर अपडेट मैं देता रहा हूं। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक मजे करो यार। Thank you so much, have a nice day.